दोस्तों, आज की हमारी रेसिपी है घर के साधारण चावल के साथ स्ट्रीट स्टाइल egg fried rice. चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। दोस्तों, हमें अंडा fried rice बनाने के लिए चाहिए गाजर, बीन्स, शिमला मिर्च, हरी मिर्च, प्याज, कच्ची मूंगफली, अदरक और लहसुन और आपको दो अंडे की आवश्यकता होगी। सबसे पहले अंडे फोड़ लें। अब अंडे में थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर मिलाएं। अब अंडे को अच्छी तरह फेंट लें। अब कढ़ाई को गर्म करें। अंडे भुनने के लिए तेल डालें। अब अंडों को तेल में डालकर इसी तरह छोटे-छोटे टुकड़ों में फ्राई कर लें। फ्राई होने पर अंडे को एक तरफ रख दें। कढ़ाई में दोबारा तेल डालें। तेल गर्म होने पर कच्चे बादाम तेल में डाल दीजिए। अब बादामों को भून लें। जब बादाम भुन जाएं तो उन्हें निकालकर अलग रख लें। तेल में अदरक डालें, लहसुन डालें। अब इसे थोड़ा हिलाएं। अब इसमें गाजर डालकर 30 सेकंड तक भूनें। उसके बाद शिमला मिर्च दें। अगले 30 सेकंड के लिए भूनें। अब बीन्स दें, हरी मिर्च डालें और सभी चीज़ों को एक साथ एक मिनट तक भून लीजिए। अब इसमें प्याज डालकर थोड़ा सा भून लें। अब इसमें आधा चम्मच सिरका डालकर हल्का सा भून लें। इसमें तीन से चार चम्मच टमाटर सॉस मिलाएं। एक चम्मच सोया सॉस डालें। अब एक मिनट तक भूनें। अब इसमें थोड़ा अजीनोमोटो दें। आप चाहे तो अजीनोमोटो का इस्तेमाल नहीं भी कर सकते। अब थोड़ा भून लें। अब चावल दें। अब स्वादानुसार नमक डालें। इसमें आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर मिलाएं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लें और एक मिनट तक भून लें। अब तले हुए बादाम और अंडे डालें। अब एक और मिनट के लिए भूनें। अब गैस बंद कर दें और कुछ धनिया पत्ती फैलाकर एक बार मिक्स कर लें। दोस्तों, हमारा स्ट्रीट स्टाइल egg fried rice तैयार है। अब ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ा सा टमाटर सॉस डालें और गर्मागर्म सर्व करें। एक बार आप इसे बनाकर गर्मागर्म खाएंगे तो इसका स्वाद वाकई लाजवाब होगा। दोस्तों, आप चाहे तो इस fried rice को बासमती चावल के साथ भी बना सकते हैं। विधि वही होगी, बस आप अपनी इच्छानुसार चावल का उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, कृपया कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी आज की egg fried rice recipe कैसी लगी और अगर पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल हॉटपॉट को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
আর আপনি যদি এই egg fried rice রেসিপিটি বাংলাতে দেখতে চান, তাহলে নিচে ডিসক্রিপশন বক্সে লিঙ্ক দেওয়া আছে, সেখান থেকে দেখে নিতে পারেন।